हाई गाइस कैसे सब लोग मुझे पता है यार बहुत दिनों के बाद वीडियो आ रहे क्योंकि यार थोड़ा बहुत बीजी था बैक्राउंड वगरा देख से थोड़ा सा चेंज किया में और उपर से कोर्स के ऊपर भी थोड़ा बहुत बाहुत बीजी था यहां पर मैं आप से डानल कोले क्या कुछ वगरा यह से कहीं सार audiobook इस वीडियो में आपका वो सारइक सारे कुस्टिंश के मिलेर हो होगा कोई भी पेट टेंब्लेट्स आपको बायर नहीं करना है कुछ भी नहीं करना है आपको free में बहुत सारे टेंपेलेट्स मिल ज έχu मैं आगे वीडियो में बताऊंगा दूसरे तीसे आ आपको हो सके तो MP templates को use करना चाहिए अब यह नहीं बताऊंगा कि अगर MP ना मिले तो उसी के पीछे पर जाओ उदाउट MP भी आप use कर सकते हैं तीसरा modern style यानि कि new generation में जितने भी templates बने हम उनी templates को use करेंगे ना कि बहुत ही पुराने जमाने के templates को use करेंगे ठीक है templates को install कैसे करना है उसको customize कैसे करना है इसके उपर में already बहुत यह अच्छा वीडियो बनाने चुका हो टेक्निकल डिपून चैनल पर वह आपको YouTube पर स्रेच करेंगे तो भी आपको मिल जागा फिर नीचे templates बिलेंगे और कौन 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 ses templates आपको choose करना चाहिए स्वयाचलों कीशन में जाते देखो एड़ से तो हमनों नॉर्मर्ड क्या करते Google पर जाते साश करते यहां पर देख सेकते numbers कितने हैं लेकिंगे इन में से कौन-कौन से best है कहां पर से आपको best templates मिलेगा तो यहां पर दिखा देखा देखा सबसे पहले तो आता है यह वाला गोया भी templates ठीक है इसको आपको open करना है एक और website है जिसका नाम है सोरह templates ठीक है तो इसको भी आपको open करना है मेरी इसाफ से यह दोनों यह जो दो template है लगबख सभी पर same to same templates आपको मिल जाएंगे लेकिन यह दोनों ना बहुत ही popular है इन templates के मामले ब्लॉगर के templates के मामल में यहाँ पर आपको free में templates भी मिल जाएंगे जो लोग beginner है उनके लिए तो बहुत ही अच्छे templates मिल जाएंगे तो templates को यहाँ पर मैं theme बोलता हो तो और आसान होगा अच्छा होगा तो उसको मैं theme भी बोलता हूँ अब यहाँ पर देखो यार अब यह तरीके से मिलेगा फॉर एक्जामपल हम लोग column मतब दो column तीन column चार column इस हिसाफ सुचाते है यह साइट यह यहाँ पर से देख सकते एक bracket है उसके यह site यह column है और इस site में एक और column है ठीक है लेकिन अगर हमें 3 का लेना है 3 columns मतब हमें यहाँ पर एक और column चाहिए तो हम 3 columns से जाएंगे और यहाँ पर देख सकते हो यह column से जैसे कि यह वाला theme है यह column से यह column है और बाकी column है ठीक है तो यह 3-3 column का उस site यहाँ पर भी देख सकते हो तो यह वाला theme देख पता चलता है कि यह movie downloading जो उस site होता है ना उनके लिए सब से best होगा है ना यह वाला जो theme है यह application download या फिरी news result वगरा इसके लिए best होगा और यह वाला simple block के लिए best होगा ठीक है तो ऐसे से करके आप इन में से मैं तो अपने block का perfect theme निकाल सकते है आप अगर question करेंगे भाई मैं अपने block के लिए कैसे समझू कि यह वाला theme perfect है देखो यार मैं always कहता हूँ कि किसी भी niche में उतर करने के गोशिश करो ठीक है तो इससे आपको idea मिल जाएगा कि उस बंदी ने कैसे template यूज करके रखाया अगर उसका video का उससे तो video में कैसे template यूज होता है तो यह आपको research करते करते पता चल जाएगा ठीक है तो ठीक उसी तरीक से आपको choose करना है वरना मैं यहाँ पर अग अगर हम अपने ब्लॉग पर से अपको क्या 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 मिलेगा इतना कुछ खास नहीं ठीक है सिर्फ आपको जो फूटर क्रेडिट करने में problem होगा कि सिंपल हो सकते आपको फूटर क्रेडिट को रिमूब करने में थोड़ा problem हो लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत वीडियो देखेंगे तो आपको वह भी आ जाएंगा लेकिन अगर फूटर क्रेडिट ना रिमूब करो तो भी कोई बड़ा problem नहीं है ठीक ह तो यह हो जाता है मतलब बिल्कुल सिंपल है हम लाइफ डेमो देख लेते ठीक है यहाँ पर देख सेकतो लाइफ डेमो कैसा दिख रहा है बिल्कुल बहुत ही शांदार दिख रहा है यहाँ पर आपको एक advertisement दिखेगा और उसके बाद यह आपका feature post रहेगा बाकि आप category wise मत advertisement placement, social media, sidebar, category बगरा इस सब कुछ आपको style देखना पड़ता है क्या क्या style यहाँ पर आता है अब इसको अगर मैं mobile format में देखू तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसको मैं simply थोड़ से छोटा कर लेता हो तो mobile में भी दिखेगा कैसे दिखे रहा है ठीक है ना यहाँ पर करोगे और उसके बाद यह दो साइट है एक है Google का page speed initiate यह आपको help करेगा आपके यह जो ब्लॉग हरे है यह perfect है या नहीं इसको और बाकी GT matrix यह दो साइट में इसलिए यूज करता हूँ कि हर एक साइट को मैं speed test करता हूँ कि इसका speed कैसे दे रहे देखो अगर आप WordPress पर करेंगे इसको भी आप सेम आके analyze पर किलिक करेंगे और उसके बाद हम AMP validator है या नहीं वह भी हम चेक करेंगे यहाँ पर डारेट ली कि AMP validator आप साइट करेंगे तो ऐसा कुछ आएगा Google के दरफ से उसके बाद rent test पर किलिक करेंगे तो यह निकालना शुरू कर देगा ठीक है I think देख सकते हैं इमेज जो यह इसने बहुत ही भर-बर के उसके है बहुत हाई मतब एक जो इमेज होता है उसका size मतब एवरेज 100 KB के नीचे होना चाहिए लेकिन इसने image मतब बहुत बड़ा-बड़ा size का उसके है अगर हम image को निकाल देते तो यह site बहुत ही अच्छा performance कर कम मिलेगा अगर pay templates करें तब ही मिलेगा अगर हम GT matrix के देखें तो GT matrix पे इसका speed हो काफी अच्छा दे रहा है 1.7 seconds है लेकिन optimization मतब इतना अच्छा नहीं है देख सेखती है यहाँ पर 64% है 74% है क्योंकि इसमें भी images यूज किया गया यहाँ पर देख सेर्वल scale images तो यहाँ पर देख सेर्व बहुत ही तो मेंली images के लिए इसका जो website है इसका speed नहीं है तो हम image करेंगे तो template परफिक्ट है उसके बदेख है तो यहाँ पर MP not available दिखा रहे हैं not an MP page यानि कि MP enabled नहीं है लेकिन कोई बात नहीं मैंने जैसे कहा कि आगर आपको MP ना भी मिलता है तो भी कोई problem नहीं है अब देखो यार यह साइट को आपको मतलब यह जो template इसको आपको download कैसे करना है ठीक है simply यहाँ पर जाओगे free download पर क्लिक करोगे और आपका जो template है वो यहाँ पर download page पर लेके जाएगा simply आप देख सेथे तो download का button ही आफ यहाँ पर भी download का button है तो download क्लिक करोगे तो simply 76 KB का है कोई MB वगरा भी नहीं है बहुत ही simple है तो इसको आप download easily कर पाएंगे ठीक है अब यह जो यहाँ पर देख रहो कि हमारा जो template है वो download हो गया अगर हम इसको extract करता हूं यहाँ पर तो इसके अंदर जो हमें कुछ मिलेगा यहाँ पर दिखा देता को देख सकती है यह total कुछ हमें files मिलेगा है ना अब यहाँ पर देख सकती है यह वाला जो publisher free version यह जो XML file है यहाँ पर XML document दिखा रहे है यह हमारा main template का code है इसको आपको blogger पर upload करना है upload कैसे करना है बिल्कुल सिंपल है वह में यहाँ पर नहीं दिखाऊंगा ठीक है करना है यह आपके browser में लेकर जाएगा या फिर तो आप जिस भी वीडियो मतब जिस भी template का demo देख रहे हो सोरह template से basically यहाँ पर यह feature आता है इसलिए मुझे यह अच्छा लगता है तो यहाँ पर देख सकते हो तो इसके अगर मैं demo section में जाओंगा तो यहाँ पर देख सकते ह ठीक है यह video English में हो सकता है लेकिन English में आपको क्या मतब कोई problem नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर देखना है कि क्या कि हो रहा है क्या कुछ नहीं हो रहा है तो यहाँ पर इस बंदे का यह जो template का जो मालिक है उसने पूरा video बना के रखा YouTube में कि आपको यह template है इसको कैसे setup करना है ना तो देख सकते हैं बिलकुस सेंपल है मुझे भी हर एक particular templates के लिए video नहीं बनाना पड़ेगा आपको भी ढूंडनी के कोई जरूरत नहीं आपको बने बनाई videos बने बनाई यहाँ आप टेक्स documentation वगरा में जाए जैसे कि यहाँ पर देख से तो पूरा text documentation दिया है कि पर दिया हुआ है कि आपको कौन कौन से चीज करना है यह वाला जो section इसको लाने के लिए आपको क्या करना है या फिर तो यह वाला जो format इसको लाने के लिए का करना है मतब बिलकुल एक बहुत ही perfect यहाँ पर जो यह documentation दिया होता है तो आप इसको देखकर easily आपने templates को जो setup क पर पाओगे ठीक है उपर से आपको video का support भी मिल रहा है तो I don't know कि यार इससे अच्छा है इससे सीधा simple आपको और कोई रास्ता provide करेगा कि आप अपने blogger template को कैसे stylish बनाएंगे या फिर अपने blogger को कैसे बहुत ही सुन्दर बनाएंगे not only this guys आपको template download करने से पहले यह भी है कि उस site में या फिर उस theme में क्या-क्या आपको features मिल रहा है ठीक है अगर यह कोई अच्छा developer ने बनाए तो definitely यहाँ पर video documentation है यह सब कुछ बगएरा के साथ आ उहां पर जो features से सब्सक्राइब का जो feature है वह भी आपको यहाँ पर menu पर छोड़ देगा ठीक है तो अब यहाँ पर अगर फीचर में क्लिक करें तो सब्सक्राइब लगाता है multi drop-down menus तो यहाँ पर यह एक feature मिलता है drop-down menus का आपको option मिलेगा जैसे कि इस पर क्लिक करोगे तो देख सब तो कैसे feature मिलता है उसके बाद आता है short course बहुत ही जरूरी होता है like क्यूंकि guys आप अगर article लिखोगे तो उसमें बहुत सरे stylish आर्टिकल लिखने के लिए आपको बहुत सरे चीजों की ज़रूरत होती है यह वर्टपेस तो बहुत सिल्प्ल से हो जाता है बहुत सरे plugins की सुरू लेकिन ब्लॉगर पर आपको मैनुली करना होता है ठीक है यहाँ पर देखो कि इसका जो section यहाँ पर देख सकती हूँ कि drop cape का option है आप हो सकती है तो आपका जो पहला action है उसको आप बहुत ही बड़ा लिख सकती हूँ कि यह news company जो news websites होते हूँ यहाँ पर इसको यूज कहा जाता है बहुत ही तरीके से heading h1 या फिर इस तरी कैसे दिखेगा वह दिखाता है या फिर तो आपको कौन कौन से बॉक्स आपको मिल जाएगा थी कि अलग तरीके साब इनको गोगल पर सच्क्रूप तो भी मिल जाएगा तो अपर देख से दिख रहे है ना अच्छा बटन से आपर मिलेंगे आपको और उसके बाद अच्छा चीज यहां पर बताया गया है आप जो भी टिंपलेट्स मतब डाउनलोट फिर तो पर्चेस करना जाएंगे सबसे पहले यह चीज देखना लिए लिए उसमें क्या-क्या फीचर से अवेलेवेले ठीक है बहुत सारे उससे पर बहुत डिफरेंट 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 टाइप के फीचर्स होते है यहां पर तो सिंपली नॉर्मल्ली ऐससे कुछ फीचर से जीतना कुछ ज्यादा फीचर्स नहीं है लेकि आपको दूसरे आप नीचे जरू कमेंट बॉक्स में बताना हैं कौन सा वीडियो आप नेक्स में चाहते हो भी जरू से बताना अभी हम क्या करेंगे ब्लॉगर का सिरीज बहुत ही जल्दी एंड करके हम वर्टपेस के सिरीज में जाएंगे क्योंकि यह वर्टपेस में से कहीं सारे झाहते हैं